हेलो एवरीवन, काफ़ी सारे स्टूडेंट का बहुत सारा डाउट है कुछ सब्जेक्ट, ये सेमेस्टर टू, क्योंकि मुझे ना सेमेस्टर टू में जितने बच्चे टेंशन नहीं है उससे ज़्यादा मुझे टेंशन हो रही है। मैं डेली वाइज डेली वीडियो भी डाल रहा हूँ, वन शॉट वीडियो भी डाल रहा हूँ, आपने देखा होगा सारी चीज़ें आप देख रहे हो। और ऐसी बात नहीं है बच्चे पढ़ नहीं रहे, बच्चे पढ़ भी रहे हैं। तो मैं इसलिए टेंशन में हूँ, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर मैंने अभी तक टेन ईयर ही नहीं लिया, कैसे पढ़ें। तो मैं सिंपल सी बात बताना चाहता हूँ कि किस तरीके से पढ़ना है। अभी जो आपके छः दिन बचे हुए हैं प्रोग्राम के, ऑनर्स के थोड़े से ज़्यादा दिन है, इस छः दिन को कैसे यूटिलाइज किया जाए। आप सिंपल सी बात मैं कहना चाहूँगा कि आप सभी सब्जेक्ट के जितने भी सब्जेक्ट है, अगर मैं सब्जेक्ट की बात करूं, सबसे पहले अकाउंट्स यानी कॉर्पोरेट अकाउंट्स है, नंबर दो आपका, नंबर वन है ये तो भाई, नंबर वन, नंबर टू आपका कौन सा है सर, बिजनेस कंपनी लॉ है। नंबर थ्री क्या है सर, नंबर थ्री आपका अदर सब्जेक्ट एचआरएम है। ये तो कोर सब्जेक्ट है, बाकी सब्जेक्ट को मैं एनालिसिस करना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाए क्योंकि हर बच्चों के पास अलग अलग, मैं कोर सब्जेक्ट की बात करता हूं सर। इन सभी सब्जेक्ट का पढ़ने का राइट तरीका है, छह दिन में पढ़ने का तरीका है कि आप इन सभी के पास्ट ईयर के क्वेश्चंस जो आते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में उनको जरूर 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 करके जाएं, क्योंकि पेपर जो होता है मैक्स टू मैक्स उसी पैटर्न पे देखो, क्योंकि छह दिन में अगर आप अभी पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो तो डेफिनेटली आप सोच रहे प्रोबेबिलिटी पे काम कर रहे हैं, है ना। मैं उसी प्रोबेबिलिटी के हिसाब से बोल रहा हूं कि इनके पेपर जरूर करके जाएं, इसी में से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है सर। अकाउंट्स और जो इनके टेन ईयर लेने हैं आपको, दैट इज शिवदास का। सर मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं शिवदास का? सर मैं इनका ऑथर कंटेंट राइटर हूं शिवदास का, तो मुझे पता है कि शिवदास के जो टेन ईयर में है मैंने कितने नोट्स को किस तरीके से इनकॉर्पोरेट किया है, किसका आंसर किस तरीके से दिया है, वो मैं जानता हूं अच्छे से, इसलिए मैं आपको ये बातें बता रहा हूं, ठीक है। कॉर्पोरेट अकाउंट का तो पूरा टेन ईयर मेरा डिजाइंड है, उसके ऊपर आप देखोगे सारी चीजें आपको इन्फॉर्मेशन, और इनफैक्ट क्वेश्चंस भी जो यूट्यूब पे भी करवा रहा हूं मैं, कहीं ना कहीं मैं शिवदास के ही क्वेश्चन दे रहा हूं आप सभी को करने के लिए बच्चों को, ठीक है। कंपनी लॉ पूरा लगभग हो चुका है, सिर्फ एक यूनिट पेंडिंग है इनका, दैट इज वो एक दो दिन में मैं खत्म कर दूंगा। जो बच्चे लाइव क्लास में उनका हो चुका है, ठीक है ना। तो मैं यूट्यूब पे भी बड़ी जल्दी स्पीड में डालूंगा, ऐसा नहीं है कि यूट्यूब वाले बच्चे घबराएं कि सर हमारे साथ तो नाइंसाफी हो रही है। आप सभी स्टूडेंट हैं, तो मैं यूट्यूब पे भी डालूंगा। बस आप इन सभी का टेन ईयर, क्योंकि मैं इनकी बुक लेने के लिए अभी नहीं बोल सकता आपको, तो बिलीव करें, खुद पे बिलीव करें, अपने ऊपर बिलीव करें, आप जो पढ़ रहे हो प्लीज उसके ऊपर बिलीव करो और उससे फिर आपको फायदा दिखेगा। टेन ईयर लीजिए, पढ़ने का स्ट्रेटेजी फॉलो करिए, आप पास ईयर का पेपर, मैं एक वीडियो लेके आऊंगा कि टेन ईयर में से किस तरीके से पढ़ा जाता है। दैट इज आपका शिवदास का टेन ईयर है। जिन बच्चों को ऑनलाइन लाइव लेना है लाइव ले सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंडेशन करूंगा, मान लो आप जो बच्चे रह रहे हैं हरियाणा में रह रहे हैं या बाहर रह रहे हैं, वो बच्चे, कुछ बच्चे बाहर से सिर्फ एग्जाम देने आते हैं, तो वो टेन ईयर कैसे ले। तो मैं एक काम करता हूं, आप जब ऑनलाइन ऑर्डर करेंगे ना शिवदास डॉट इन पे, तो शायद आपको टाइम लग जाए। मैं वहां का जो मेन पर्सन है शिवदास पे, उनका नंबर दे देता हूं मैं। आ, उनका नाम क्या है, एस एच ग्रीस जी नाम है, मैं नंबर लिख देता हूं यहाँ पे, ग्रीस जी नाम है। आप सभी बच्चे इनको लें, बहुत मच महंगा नहीं होता, सौ रुपए डेढ़ सौ रुपए का ऐसा टेन ईयर होता है। शायद आपके इससे पूरा साल बच जाए तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात होगा। आ, नंबर है उनका seven zero triple one four seven four seven six three zero, ये नंबर है। आप मेरा रेफरेंस दे सकते हैं, मेरा नाम अनुज कुमार सिंह है, कि शिक्षा धाम का दे सकते हैं, वो जानते हैं, तो शायद आपको डिलीवर फास्ट कर दे और जो भी डिस्काउंट हो सकता है आपको डिस्काउंट मैक्स से मैक्स पॉसिबल करवा सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज आप अपने बिहाफ पे भी बात कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ना ऐसा थोड़ा सा चक्कर रहता है, हाँ सर ना बुक को प्रमोट कर रहे हैं, तो फ्रेंकली मेरा बुक को प्रमोट करने का कोई मतलब ही नहीं है जब मैं अपनी बुक ही वहां पे बेच रहा हूँ। मेरे book all over Delhi university में आप दोस्त देखोगे पढ़ रहे हैं कहीं ना कहीं, तो मुझे प्रमोट नहीं करना, मैं तो आपको गाइडेंस दे रहा हूँ बस। आप इनसे पढ़ेंगे, नंबर मैंने लिख दिया है, एक बार मैं क्रॉस वेरीफाई कर लूं, कहीं बोलोगे सर आपने तो गलत नंबर दे दिया मुझे। Seven zero triple one, seven zero triple one और four seven six three zero, four seven six three zero. Timing मैं बता देता हूं इनका क्या रहता है। आप सुबह दस बजे से लेके शाम को छह बजे तक इनको कॉल करेंगे। पेमेंट मोड वहीं पे रहता है, नहीं तो आपके अगर नियर बाय शॉप है ना तो किसी भी नजदीकी किताब की दुकान पे चली जाइए और उनको बोलिए सर मुझे ये टेन ईयर चाहिए शिवदास राइटर का ये, और बाकी सब्जेक्ट्स का भी वहां अवेलेबल मिल जाएगा। चाहे हिंदी में लेना चाहते हैं हिंदी में भी अवेलेबल है, इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश में भी अवेलेबल है, जाके ले लीजिए और उससे प्रैक्टिस आप करेंगे तो आपका बेटर रहेगा। प्रैक्टिस करने के बाद आपका थोड़ा सा सही हो जाएगा। तो होपफुली आपका थोड़ा सा मैं रिलैक्स करना चाहता हूं माइंड, और मैं वन शॉट वीडियो डाल रहा हूं, होपफुली आपको बेनिफिट मिल रहा होगा।
मेरे माइंड से स्किप हो गया था, ये थोड़े दिन पहले बताना था लेकिन अभी बता रहा हूं। तो जाइए अपना स्टडी स्टार्ट करिए, डोंट वेस्ट योर टाइम। आपके कुछ ड्रीम्स हैं और नहीं पता और मैं नहीं जानता और आप भी नहीं जानते कि कब आपका लक कह लो या कब आपका ये पॉइंट अगर 4 से 5 महीने बच जाए वो कहां आपको ले जाए आपके लाइफ में, कोई नहीं जानता। सो, आपके लिए सिर्फ स्टडी करना है, वन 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 मिनट्स, और ये सारी चीजें आप अपने स्टडी पे लगा दो। और एक सबसे मेन चीजें जो मैं खुद परेशान हुआ कुछ दिनों तक, देखिए जैसे कि मान लेते हैं अगर मैं बात करता हूं, अब ये चैनल है, मैं अपने वीडियोस देखता हूं, आप यूट्यूब वाले बच्चों के लिए स्पेशली कह रहा हूं, जो एप्लीकेशन पे है वो तो कॉन्सेंट्रेट है। आप एक क्लास देखते, जैसे अभी मैंने कंपनी लॉ का डाला है 24 मिनट पहले, देखते देखते और नीचे चले गए, नीचे चले गए, कुछ और भी देखा। सबसे खतरनाक चीज है ना, अगर आपको दिख रहा है ना तो दैट इज ये, ये सबसे खतरनाक चीज है सर, ये, ये सबसे खतरनाक चीज। कई बार तो मैं अपनी बात करूं, मैंने एक दिन सोचा कि आज मैं फ्री हूं, खत्म करके देखते हैं कब खत्म होगा इसका। साहब खत्म नहीं कर पाया। फिर मुझे समझ में आया अगर मैं इसको खत्म करने की सोचूंगा तो शायद मेरी ही सारी इम्यूनिटी खत्म हो जाए, लेकिन ये नहीं खत्म होगा भाई साहब। ये, ये चीजें। और YouTube आपको बार-बार मेरे हिसाब से बार-बार आपको यहाँ पे दिखाता है। तो मैं सभी बच्चों को बोलना चाहूंगा कि आप शॉर्ट्स से बचिए, ठीक है ना, शॉर्ट्स जो होता है उससे बचिए। सर बचने का क्या तरीका है? मैंने तो कई बार करा हुआ है कि मैं YouTube को जब ज़रूरत पड़ती है तो मैं इस्तेमाल करता हूँ, बाकी मैं इसको फोर्स स्टॉप कर देता हूँ ताकि वेबसाइट पे मैं देखूंगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो please don't waste Instagram, YouTube, Facebook. Facebook पे तो खैर अब ज़्यादा बच्चे नहीं हैं, लेकिन जो भी हैं मैं आप सभी से बोलना चाहूँगा थोड़ा इसको अवॉइड करिए। लैपटॉप है तो मेरी क्लासेस को लैपटॉप पे देखिए, जिससे आपको बेनिफिट होगा कि आप इधर उधर कॉन्सेंट्रेट नहीं जाएगा। और आप हर दिन का टाइम टेबल बनाइए, डेली 6 दिन का टाइम टेबल बनाने में आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बनाइए और उसके अकॉर्डिंग करिए। जिन बच्चों का पूरा सिलेबस खत्म हो गया है वो भी ये सारे के सारे क्वेश्चंस करो। लास्ट के जितने भी पेपर मैंने डाले हुए हैं सभी पेपर के आप जब क्वेश्चंस कर रखे हैं तो क्वेश्चंस को पढ़िए और करिए। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि 10 ईयर के चक्कर में रहते हैं कि 10 ईयर कहीं से पीडीएफ मिल जाए, क्योंकि हमारे प्लेटफॉर्म पे बहुत सारे जगह पे हमारे du के कुछ चैनल बना दिए गए हैं या फिर जो नोटिफिकेशन देते हैं, तो उन 10 ईयर के अंदर साहब नए वाला 10 ईयर नहीं है, वो पुराने वाला 10 ईयर है, उसके अंदर तो आपका सिलेबस भी नहीं है पूरा और पुरानी चीजें होती है, लॉ अमेंडेड हो जाता है हर बार, वो कैसे पढ़ेंगे, कुछ चीजें बदलाव हो जाती है। तो मेरे हिसाब से अगर आप आज इन 10 ईयर के ऊपर या अपने ऊपर एजुकेशन के ऊपर 500 रुपये खर्च करोगे ना, तो आपको लैक्स ऑफ टाइम मल्टीप्लाई होके ये रिजल्ट मिलने वाला है। मैं सीधी सी बात बताऊं, और फिलहाल के टाइम पे ना कोई सीए का एग्जाम है, आप लकी हो, ना कोई और अदर एग्जाम क्लैश होने वाला है जिससे आपको प्रॉब्लम हो, ठीक है ना। तो होपफुली आपको मेरी वीडियो समझ में आ रही होगी। तो अगर आपको हेल्प मिल रही है मेरी वीडियो से तो अगेन कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मेजोरिटी 60% यूजर्स वो हैं जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। रीज़न है कि उनको सिर्फ अपना काम, मतलब कि जितना उनको ज़रूरत है रिसोर्सेज वो यूज़ करके फिर सोचते हैं कोई काम नहीं। डेफिनेटली मैं इस चैनल पे और भी बहुत सारे एक्टिविटी लेके आने वाला हूँ कि करियर काउंसलिंग भी मैं करने वाला हूँ, जो कि कल से मैं वीडियो डालूंगा। तो होपफुली थोड़ी वीडियो लंबी हो गई है तो उसके लिए सॉरी। आप इन चीज़ों को स्टडी पे फोकस करिए और बिल्कुल मन से पढ़िए, बस मैं ये चाहता हूँ, और अच्छे से पढ़िए, अच्छे मार्क्स लेके आइए। डेफिनेटली आपके अच्छे मार्क्स आएंगे, बस आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। मुझे कॉन्फिडेंस है कि मैं आपको बोल सकता हूं और आप जरूर करोगे, सो आपको भी कॉन्फिडेंस होना चाहिए। तो मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट में, जो कि चैप्टर वाइज मैं नोट्स भी इनके मैं लिख रहा हूं, लिख के आपको प्रोवाइड करूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।